Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आपका आपके अपने पसंदीदा चैनल ज्ञानदायिनी ऑनलाइन क्लास में। आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है Logical Reasoning का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक। अब Logical Reasoning आपकी चल रही है, दो टॉपिक मैं Logical Reasoning के करा चुका हूँ। एक तो आपका statement and assumption, कथन एवं पूर्वधारणा, प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। जो पहली बार चैनल से जुड़े हुए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें पहले। और एक टॉपिक statement and conclusion, कथन एवं निष्कर्ष, ये दो टॉपिक लॉजिकल के करा दिए हैं। आज तीसरा टॉपिक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक है आपका कथन एवं तर्क, statement and argument. तो statement and argument के बारे में हम जानते हैं। Statement and argument, कथन एवं तर्क। तर्क की अगर मैं बात करूं तो दो प्रकार के तर्क आपके होते हैं, एक तो प्रबल तर्क और एक होता है निर्बल। इसी की पहचान हमें इस टॉपिक में करनी है, ठीक है। एक तर्क हमें, तर्क क्या मतलब एक स्टेटमेंट दिया होगा और स्टेटमेंट में एक क्वेश्चन होगा, एक प्रश्न होगा और उसका एक जवाब जो है हाँ में होगा और एक ना में होगा। तो हमें जो हाँ में जवाब दिया हो उसके साथ जो बात कही गई है वो हाँ से मैच कर रही है कि नहीं कर रही है, ये हमें देखना है। अगर मैच कर रही है तो तर्क प्रबल हो जाएगा। और जैसे ना में जो बात कही गई है आगे कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, उसका एक्सप्लेनेशन अगर कथन से मैच कर रहा है तो वो हमारा तर्क प्रबल हो जाएगा, और नहीं कर रहा तो वो कैसा हो जाएगा, निर्बल हो जाएगा। जैसे कि अगर मैं बात करूं कि किसी कथन के पक्ष या विपक्ष में कही गई ऐसी बात जो कथन से सीधा संबंध रखती है, जिसकी अगर डेफिनेशन लिखने को नहीं आएगी, मैं केवल समझाने के तौर पे कह रहा हूँ कि किसी कथन के पक्ष या विपक्ष में कही गई ऐसी बात जो सीधा संबंध रखती है कथन से, तो ऐसा जो तर्क होगा वो आपका प्रबल तर्क कहलाएगा। लेकिन जो तर्क, जो कथन के पक्ष या विपक्ष में ऐसी कही गई बात जो कथन से सीधा संबंध ना रखती हो, तो वो तर्क आपका कैसा हो जाएगा, निर्बल तर्क हो जाएगा। बस इतना सा है ये कथन और तर्क में प्रबल और निर्बल की पहचान, ठीक है। अब कुछ वर्ड्स हैं, कुछ बातें हैं, उनको ध्यान में हम रखेंगे जिससे हम ये टॉपिक अच्छे से कर पाएँ। जैसे कि कुछ पॉइंट्स हैं, उन पॉइंट्स को आपको याद रखना है और ये टॉपिक आप अच्छे से कर सकते हैं। जैसे कि पॉइंट क्या क्या है कि यदि किसी तर्क में, यदि किसी तर्क में क्या, क्यों, कब, यानी कि प्रश्नवाचक शब्द, प्रश्नवाचक शब्द, क्या, क्यों, कब, कॉमा, प्रत्येक, सभी, अन्य कोई भी, अन्य कोई भी, इसलिए, बेहतर, केवल, एकमात्र आदि शब्द आए तो वह तर्क निर्बल होगा या तर्क ठोस नहीं होगा। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट, कथन कभी भी तर्क नहीं हो सकता। यानी कि कथन जो है ना तो कभी पूर्वधारणा होगा, ना कथन कभी निष्कर्ष होगा, और कथन कभी तर्क भी नहीं होगा। कथन की पुनरावृत्ति अगर तर्क में हो रही तो वो हमेशा गलत होगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट पॉइंट, तुलनात्मक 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 तर्क हमेशा, तुलनात्मक तर्क हमेशा ठोस नहीं होंगे। यानी कि तुलनात्मक जिसमें तुलना की जाएगी वो तर्क हमेशा ठोस नहीं होंगे, वो निर्बल ही होंगे। ठीक है, अगला क्या है, तर्क ठोस तभी कहलाएगा जब उसका सीधा संबंध कथन से हो।
ठीक है, ये कुछ पॉइंट्स हैं, इनको ध्यान में रखना है। तो आप जो है यानी कोई भी तर्क जो है कथन से हटके नहीं होना चाहिए। तो इन पॉइंट्स की मदद से आप इन क्वेश्चंस को आसानी से कर लोगे। इस टॉपिक में बहुत ज़्यादा दिक्कत रहती हैं, लेकिन अब नहीं रहने वाली हैं। ठीक है, इन पॉइंट्स के बिना, क्योंकि किसी भी टॉपिक को करने के लिए उसका बेसिक बहुत ज़रूरी है। ठीक, ये शब्द नहीं होने चाहिए, अगर ये शब्द हैं तो तर्क आपका निर्बल हो जाएगा, यानी कि ठोस नहीं कहलाएगा। कथन जो है कभी तर्क नहीं हो सकता है, तुलनात्मक तर्क हमेशा गलत होंगे, और तर्क तभी ठोस कहलाएगा जब उसका सीधा संबंध कथन से हो रहा हो। कथन से सीधा संबंध नहीं है तो वो आपका तर्क निर्बल हो जाएगा। ठीक है, इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कि एग्जाम्पल देखो उसका, फिर उसको समझते हैं क्वेश्चन किस तरीके से इसमें होता है, उसको एक बार समझ लो ज़रा। जैसे कि इसमें एक तर्क दिया होगा और यानी कि एक कथन दिया होगा, सॉरी तर्क कह रहा हूँ मैं, कथन दिया होगा। उस कथन के आधार पर, कथन एक क्या होगा, एक प्रश्न ही होगा, एक क्वेश्चन की तरह होगा। उस क्वेश्चन के दो आंसर होंगे, एक हाँ में एक ना में, यानी कि आपको उस बात पे एक स्टेटमेंट दिया गया उस पर तर्क करना है, ठीक, बहस करनी है। तो पक्ष में होगी एक, एक विपक्ष में होगी। लेकिन अगर पक्ष में है तो जो उसका एक्सप्लेनेशन है, जैसे कि कोई सवाल किया जा रहा है उसका एक एक्सप्लेनेशन हाँ में होगा एक नहीं में, तो हाँ में जो एक्सप्लेनेशन है वो कथन से सीधा संबंध रखता है तो तर्क ठोस हो जाएगा, और नहीं में है और नहीं का जो एक्सप्लेनेशन है वो भी कथन से सीधा संबंध रखा है तो वो भी ठोस हो जाएगा। ठीक है, ऐसा नहीं कि हाँ या ना है दे दिया तो हाँ वाला सही तो नहीं वाला गलत हो जाएगा। उसके एक्सप्लेनेशन हमें चेक करने पड़ेंगे कि नहीं के साथ क्या व्याख्या दी हुई है, क्या एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, और हाँ के साथ क्या एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है। उस आधार पर हम कथन से मैच करके देख लेंगे, मैच कर रहा है तो ठीक, नहीं तो गलत। जैसे एक एग्जाम्पल से इसको समझो, एक एग्जाम्पल दिया हुआ है आपको, उदाहरण दिया हुआ है कि स्टेटमेंट है, कथन, गर्भावस्था के दौरान लिंग जांच कराना या लिंग परीक्षण कराना पूर्णतया बंद होना चाहिए। ये आपको एक कथन दिया जा रहा है कि क्या गर्भावस्था, एक इस तरीके से क्वेश्चन वर्ड भी लिखा होता है, कभी कभी नहीं भी लिखा होता है कि क्या गर्भावस्था के दौरान लिंग जांच कराना पूर्णतया बंद होना चाहिए। अब इसके दो तर्क दिए हुए हैं, पहला तर्क है एक हाँ में है और एक ना में। हाँ में दिया हुआ है हाँ, मादा भ्रूण की अंधाधुंध हत्याएं होती हैं जिससे सामाजिक संतुलन बिगड़ जाएगा। और दूसरा तर्क दिया हुआ है नहीं नहीं, गर्भावस्था के दौरान लिंग जांच कराना कानूनी अधिकार है। ठीक है, ये दो हमें जो है तर्क दिए हुए हैं। तो आप खुद देखो, इसने कहा है कि गर्भावस्था के दौरान लिंग जांच कराना पूर्णतः बंद होना चाहिए। क्या ये बात अब एक हाँ में है कि नहीं में? हाँ होना चाहिए। क्यों? क्योंकि मादा भ्रूण की अंधाधुंध हत्याएं होती हैं जिससे सामाजिक संतुलन बिगड़ जाएगा। बिल्कुल ये पहला वाला तर्क ठोस है, बिल्कुल सही बात कही है। जो हाँ में कहा गया, हाँ में जो जवाब है बिल्कुल तर्क संगत है, कथन से मैच खा रहा है कि ऐसा होगा तो सामाजिक संतुलन बिगड़ जाएगा, बिल्कुल सही बात है। दूसरा तर्क क्या है? दूसरा इस पे तर्क वितर्क ये हुआ कि नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? कि गर्भावस्था के दौरान लिंग जांच कराना कानूनी अधिकार है। तो ये तो अभी तक कोई कानून में ऐसा कोई अधिकार आया ही नहीं है, ना कोई कानून बना है, तो ये कथन से बात जो है हट गई है। और दूसरी चीज़, नहीं का एक्सप्लेनेशन कथन से मैच नहीं कर रहा है, ऐसा कोई ये बात को हटा दिया गया कि कानूनी अधिकार है, कानूनी अधिकार की तो बात हुई नहीं है और ऐसा कोई कानून है भी नहीं। तो ये वाला आपका जो तर्क है ये कैसा हो गया? निर्बल। तो अब आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. Answer देने का तरीका किस तरीके से होता है कि यदि केवल पहला तर्क ठोस है तो ऑप्शन नंबर ए, केवल दूसरा ठोस है तो ऑप्शन नंबर बी, या तो पहला या दूसरा ठोस है तो ऑप्शन नंबर सी, ना तो पहला ना दूसरा तो ऑप्शन नंबर डी, और दोनों ही ठोस हैं तो ऑप्शन नंबर ई। इस तरीके से आंसर देने होते हैं। तो इसमें केवल पहला आ रहा है तो आपके प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, उम्मीद है कि ये इस एग्जाम्पल के थ्रू आप समझ गए होंगे। ठीक, तो अब कुछ क्वेश्चंस हैं, उन क्वेश्चंस को करके देखते हैं। जितने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन इस टॉपिक के आप करोगे उतना ही ये टॉपिक आपका अच्छा होगा और फिर कोई समस्या नहीं आएगी।
क्वेश्चंस आपके स्क्रीन पर आ चुके हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, उस देखो इसमें आंसर देने का तरीका पहले हम समझ लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए दीजिए, यदि केवल फर्स्ट ठोस है, यानी कि पहला तर्क ठोस है तो option number A. Option number B दीजिए, यदि केवल सेकंड ठोस है। ऑप्शन नंबर सी दीजिए, यदि या तो फर्स्ट या सेकंड ठोस है। ऑप्शन नंबर डी दीजिए, यदि ना तो फर्स्ट ना सेकंड ठोस है। और ऑप्शन नंबर ई दीजिए, यदि फर्स्ट व सेकंड दोनों ठोस है। इस तरीके से आंसर देने का तरीका, अगर केवल दो तर्क दिए हैं, दो से ज़्यादा तर्क हैं तो उसके ऑप्शन जस्ट नीचे लिखे हुए होंगे। ठीक है, बढ़ते हैं पहले सवाल की ओर। स्क्रीन पे आपके आ चुका है पहला सवाल क्या है। देखो इससे ऊपर निर्देश भी आपको दिए हुए हैं, इनको पढ़ लें। नीचे दिए गए प्रत्येक प्रश्न के बाद दो तर्क फर्स्ट सेकंड दिए गए हैं। आपको यह तय करना है कि कौन सा तर्क ठोस है तथा कौन सा कमज़ोर है। उत्तर देने का तरीका मैंने आपको बता ही दिया है किस तरीके से देना है। अब इनके ऊपर एक लाइनें और भी लिखी होंगी कि जो आपको तर्क, जो कथन दिया हुआ है, चाहे वो सर्वमान्य हो, सर्व तथ्यों से अलग हो, फिर भी उसको सत्य मानते हुए आपको क्वेश्चन के आंसर देने हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन क्या है, क्या भारत में रेल लाइनों के सभी लेवल क्रॉसिंग बंद किए जाने चाहिए और फ्लाईओवर या सबवे बनाए जाने चाहिए? तो इस टॉपिक को देखो, सिंपल सा मैं आपको बताता हूँ, इस टॉपिक को फील करो, कभी आपका कोई क्वेश्चन जो है वो गलत नहीं हुआ। फील कैसे करना है, ये मान के चलो कि आप 5-6 दोस्त एक साथ बैठे हुए हो, प्रत्येक के मन में कोई ना कोई एक सवाल आता चला जा रहा है, तो कुछ लोग उसके पक्ष में बात करेंगे, कुछ लोग उसके विपक्ष में बात करेंगे। लेकिन यह पक्ष या विपक्ष में जो भी बात की जा रही है, और फिर उसका वो एक्सप्लेनेशन भी तो देंगे कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, तो जो एक्सप्लेनेशन वो दे रहे हैं वो कथन से मैच कर रहा है तो वो तर्क ठोस हो जाएगा, मैच नहीं कर रहा है तो वो आपका ठोस नहीं होगा। बस इतनी चीज़ का ध्यान रखना, फील करके इस टॉपिक को करोगे आप 100% इसके क्वेश्चन सही कर लेंगे। ठीक, अब जैसे कि पहले सवाल में कह रहा है कि भारत में रेल लाइनों के सभी लेवल क्रॉसिंग आप समझ रहे होंगे जहां फाटक होते हैं इस तरीके से, ये जब ट्रेन चली जाती है तो खुल जाते हैं, ट्रेन आती है तो बंद हो जाते हैं। तो क्या जितने भी लेवल क्रॉसिंग है, ठीक है, शहर शहर में या गांव वगैरह में, जैसे फाटक जिसे कहते हैं, गांव में तो वैसे गेट होते हैं, अभी भी कहीं इस तरीके के तो अब लगने शुरू हो गए हैं, बैरियर जिसे हम बोलते हैं। तो क्या इन सभी को लेवल क्रॉसिंग को बंद कर देना चाहिए? एक सवाल किसी दोस्त के आपके मन में आया कि जितने भी ये लेवल क्रॉसिंग है क्या इनको सबको बंद कर देना चाहिए, यही उसने क्वेश्चन में कहा गया है, और उनकी जगह फ्लाईओवर या सबवे बना देने चाहिए। फ्लाईओवर यानी कि उनके ऊपर से फ्लाईओवर बना दो या नीचे सबवे बना दो, ठीक। तो पहला इसमें कहा गया है तर्क एक ने दिया, एक फ्रेंड ने दिया, हाँ बना देने चाहिए। क्यों? क्योंकि इससे ऐसी दुर्घटनाओं की संख्या में पर्याप्त कम हो जाएंगी जिसके परिणामस्वरूप बड़ी संख्या में लोगों की मृत्यु होती है। बिल्कुल सही है उसका तर्क। हाँ में कहा है उसने कि हाँ ऐसा कर देना चाहिए। क्यों? क्योंकि बहुत सी दुर्घटनाएं घटी हैं लेवल क्रॉसिंग होने के बाद भी, यानी कि फाटक लगने के बाद भी, तो ऐसी दुर्घटनाओं में कमी आएगी, तो इसलिए सबवे या फ्लाईओवर होने चाहिए। तो कैसा है पहला क्वेश्चन, पहला तर्क बिल्कुल ठोस है क्योंकि एक्सप्लेनेशन कथन से मैच कर रहा है, बिल्कुल सही बात है। उसके सेकंड में कहा कि नहीं ऐसा नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि इतने सारे फ्लाईओवर या सबवे के निर्माण के लिए सरकार के पास पर्याप्त निधि नहीं है। तो बिल्कुल दूसरे वाले का तर्क भी कैसा है, ठोस है। तो आपके प्रश्न का उत्तर हो गया ई। अब आप कहोगे कि एक हाँ में कह दिया, एक ना में कह दिया, फिर दोनों सही कैसे हो गए? तो एक्सप्लेनेशन भी तो देखो, वो एक्सप्लेनेशन भी तो दे रहे हैं कि हाँ हो जाने चाहिए, दुर्घटनाओं में कमी होगी, बिल्कुल सही बात है, ठोस है कि हाँ तुम्हारी बात में दम है। दूसरा कह रहा है कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए। क्यों? अब उससे सवाल आपने सबने पूछा भाई कि ऐसा क्यों नहीं होना चाहिए जो दुर्घटनाएं हो रही हैं। मैं वो बात ठीक है, दुर्घटनाएं हो रही हैं तो उसके लिए सरकार ने वो बैरियर लगाए हुए हैं, वहाँ एक व्यक्ति की ड्यूटी लगाई हुई है फाटक पर, एक जिसे गेटमैन कहते हैं, वो इसलिए तो लगाई गई है क्योंकि सरकार के पास अभी इतना पैसा भी नहीं है। पैसा अगर होता तो फिर वो फाटक ही क्यों लगाते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो उसकी बात भी बिल्कुल ठोस है, दोनों की बात ठोस। तो प्रश्न का उत्तर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ई। ठीक है जी। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या कहा गया है, क्वेश्चन नंबर सेकंड। सेकंड में कहा गया है क्या भारत में जुआ खेलने की विधिक रूप से छूट दी जानी चाहिए? जुआ खेलने के लिए विधिक रूप से यानी कानूनी रूप से छूट मिल जानी चाहिए। फिर से एक दोस्त के मन में एक सवाल आ गया, 5-6 दोस्त आप बैठे हो कि जुए खेलने को कानूनी रूप से छूट दे दो। आप विचार रखो अपने अपने, आपस में बैठे हुए हैं। तो पहला कह रहा है, एक उनमें से कह रहा है हाँ छूट मिल जानी चाहिए। तो उससे पूछा हाँ भाई क्यों मिल जानी चाहिए, कारण तो बताओ। तो वो कह रहा है कि जुए में लगने वाली राशि पर कर लगाकर सरकार अत्यधिक धन अर्जित कर सकती है क्योंकि अन्यथा लोग अवैध रूप से जुआ खेलते हैं। तो बिल्कुल सही बात कही है उसने। दूसरा क्वेश्चन, पहला तर्क ठोस हो गया। कैसे हो गया कि देखो जुआ तो लोग फिर भी खेलते हैं, जुआ तो फिर भी लोग खेल ही रहे हैं, तो क्यों ना कि उस पर कानूनी रूप से जो उसे विधिक बना दो, यानी कि उसे कानूनी तौर से लीगल कर दो। अब लीगल कर दोगे तो फिर सरकार उस एजेंसी पे जुआ जो खिला रही है उस पर क्या है, टैक्स लगा सकती है, और जो टैक्स से जो रकम आएगी वो गरीबों के कल्याणकारी योजनाओं में लग सकती है। बात उसकी बिल्कुल सही है। अब एक के मन में आ गया क्या कि नहीं भाई, विधिक रूप से छूट नहीं देनी चाहिए, क्योंकि सारे पहलुओं से सोचना पड़ता है ना, सारे पहलुओं से। जैसे कि ये इस टॉपिक की ज़रूरत कहाँ होती है, जैसे कि मीटिंग चल रही है, अधिकारी लोग बैठे हैं, तो उसमें आप भी शामिल हैं, ठीक है, अधिकारी लोग आपके ऑफिस में मीटिंग ले रहे हैं, तो इसलिए तो इस टॉपिक की ज़रूरत पड़ती है। हाँ जी, हम ऐसा करना चाह रहे हैं, अपने अपने विचार रखो कि आपके ऑफिस में ऐसा ये होना जा रहा है, तो कुछ उसके पक्ष में बोलेंगे, कुछ विपक्ष में बोलेंगे। जो पक्ष में बोलेंगे वो भी एक्सप्लेनेशन देंगे, जो पक्ष में नहीं बोलेंगे जी ऐसा करोगे तो ऐसा हो जाएगा। समझ में आ रही बात? तो एक पक्ष का होगा, एक विपक्ष, ये हाँ या नहीं में होगा। ये नहीं घबराना कि हाँ वाली बात भी सही कर दी, नहीं भी, तो उसके साथ एक्सप्लेनेशन भी तो देख रहे हैं ना हम। अब दूसरा ये कह रहा है कि नहीं, इसे विधिक नहीं करना चाहिए। उससे पूछा आप लोगों ने, भाई क्यों नहीं करना चाहिए, बता तो सही। तो उसने उसका जवाब ये दिया कि इसे विधिक बनाए जाने पर समाज के गरीब वर्ग के लोग अपनी पूरी आय जुए में लगा देंगे, इससे उन्हें भूखमरी का सामना करना पड़ेगा। तो उसकी बात भी बिल्कुल ठोस है। क्यों? अगर विधिक बना दिया यानी कि इसको लीगल कर दिया जुए खेलने को, तो आप जो डर डर के खेल रहे थे, जो गरीब तबके के लोग हैं, जो दिहाड़ी मजदूर हैं, 400-500 रुपये लेके जाते हैं, एक दिन दिहाड़ी के 400-500 रुपये ले गए, तो फिर तो उन्हें कोई डर ही नहीं होगा। अब तो डर भी है कि कहीं पुलिस देख लेगी पकड़ के ले जाएगी, और जब कानूनी रूप से छूट मिल गई तो वो जम के जुआ खेलेगा, जल्दी अमीर होना चाहेगा, जल्दी अमीर होना चाहेगा। 400 रुपये लेके जा रहा है, 200-250 रुपये या 300 रुपये या पूरे के पूरे 400 रुपये ही जुए में लगा सकता है, क्योंकि जुआ चीज़ ही ऐसी है। जल्दी अमीर होने के लिए लॉटरी का टिकट खरीद लिया या पहला दांव जीत गया तो फिर और लगा दिया, पता चला कि 400 के 400 गायब हो गए। तो इससे क्या होगा, भुखमरी का सामना करना पड़ेगा। डेली खर्च तो उसका उसी से चल रहा था, उसका घर जो चल रहा था डेली मजदूरी से चल रहा था, तो उसकी बात भी बिल्कुल ठोस है। तो दोनों तर्क जो हैं बिल्कुल ठोस हैं। तो आपके प्रश्न का उत्तर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ई। ठीक है, उम्मीद कर रहा हूँ बहुत अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपके बोर्ड पे आ चुका है, क्वेश्चन नंबर थर्ड। क्या राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान कार्यक्रमों के लिए दी जा रही निधि को गरीबों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए विशाखित कर देना चाहिए?
जो अंतरिक्ष अनुसंधान है, अंतरिक्ष जो अनुसंधान जो करते हैं, स्पेस में जो रिसर्च करते हैं वैज्ञानिक, ठीक है, तो उसके लिए जो राशि आवंटित होती है बजट में, फिर से 5-6 लोग, आप 5-6 मित्र बैठे हैं, एक के मन में अचानक से ये सवाल आ गया कि यार जो स्पेस के लिए जो रिसर्च होती है, जैसे DRDO मान लो या फिर आपका नासा हो गया, ठीक, और जो भारत की है इसरो है, स्पेस एजेंसी, तो ये जो रिसर्च करते रहते हैं, तो इसके लिए बजट में एक राशि आवंटित होती है, आवंटित की जाती है। तो उस राशि को जो है गरीबों में विशाखित कर देना चाहिए। विशाखित मतलब बांट देना चाहिए गरीबों के लिए। अब पक्ष या विपक्ष में ज़रूर बोलेंगे आपके, तो एक ने तो कहा क्या कि हाँ अंतरिक्ष अनुसंधान का बजट अन्य देशों के बजट से कम होता है। तो अब इसे आगे बढ़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। तीसरे का पहला तो हो गया कैसा गलत, क्योंकि तुलनात्मक तर्क, तुलनात्मक पूर्वधारणाएं, तुलनात्मक निष्कर्ष हमेशा गलत होते हैं। ये मैंने लास्ट के दो टॉपिक जो करा दिए लॉजिकल के, उसमें भी बताया है कि तुलनात्मक अगर तर्क है या पूर्वधारणा है या निष्कर्ष है, वो हमेशा कैसी होगी, गलत होगी। तो इसमें दूसरे देशों से तुलना, दूसरे देश क्या कर रहा है हमें उससे क्या मतलब, हमें तो अपने देश के बारे में सोचना है, ठीक है। दूसरा तर्क क्या कहा गया है कि नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि संचार उपग्रह टेलीमेडिसिन जैसी सेवाएं देने में मदद करते हैं। जो संचार उपग्रह हैं, जो सैटेलाइट हैं, तो वो क्या देते हैं, टेलीमेडिसिन जैसी सेवाएं देने में मदद करते हैं। इससे ग्रामीण इलाकों में लोगों को बेहतरीन पेशेवर सलाह मिल सकती है, ठीक है। जैसे कि जितने भी सैटेलाइट हैं, अब उससे क्या क्या हो रहा है, अगर ये रिसर्च बंद हो जाए तो अब हम जैसे कि एकदम से किसी ना किसी चीज़ को सैटेलाइट के थ्रू देख लेते हैं कि ये चीज़ कहाँ है, गूगल मैप के ज़रिए देख लेते हैं, वो सैटेलाइट से तो हो पाया। टेलीमेडिसिन जैसी सेवाएं जो हैं आज ग्रामीणों को मिल रही हैं, वो इसी वजह से तो मिल रही हैं कि वैज्ञानिकों ने रिसर्च की, ग्रामीणों का ही तो फ़ायदा हो रहा है उससे, ठीक है। तो अगर ये रिसर्च नहीं होंगी, जैसे अभी चंद्रयान भेजा था आपने, चंद्रमा पे भेजा गया था जुलाई में 2019 की बात है, 2019 में जो फेल हो गया था, तो रिसर्च के लिए तो भेजा गया था। तो वो अगर पैसा नहीं दिया जाएगा तो वैज्ञानिक रिसर्च कहाँ से करेंगे? वो हम सब के कल्याण के लिए तो भेजा गया था कि नई नई खोजें करेंगे। वहाँ पे दक्षिणी छोर पे अभी कोई उतरा भी नहीं था कि वहाँ यूरेनियम या इस तरीके के पदार्थों का भंडार है, पहले जाके कब्जा कर लो। तो वो भले के लिए किया गया। अगर वो राशि जो है गरीबों में विशाखित की जाएगी तो हम बस यहीं के यहीं रह जाएंगे, आगे नहीं बढ़ेंगे। तो उसका तर्क बिल्कुल ठोस है। तो सेकंड आपका ठोस हो गया, तो प्रश्न का उत्तर हो गया ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है? उम्मीद है बहुत अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। अब इस टॉपिक से डर खत्म हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4। 4 में कहा गया है, क्या देश के सब विश्वविद्यालयों को अंक देने के बजाय ग्रेड व्यवस्था शुरू कर देनी चाहिए? एक के मन में फिर से एक सवाल आ गया, आपका ही मित्र है, कि ये जितनी भी विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटीज़ हैं अंक ना दें, अंक की जगह एक ग्रेड सिस्टम बना दें, A plus A, B plus B, C plus C, D, इस तरीके से ABCD करके ग्रेड बना दें। उससे क्या होगा कि ए वाले जो हैं, जो 90 प्लस हैं वो A+ मिल गई उनको, जो 80 से 90 के बीच हैं उनको B मिल गया, जो 70 से 80 के बीच हैं C grade मिल गया, जो 60 से 70 के बीच में उन्हें D, इस तरीके से ग्रेडिंग सिस्टम कर दो। तो अब इसके पक्ष या विपक्ष में ज़रूर बातें करेंगे आपके मित्र, किसी बात पे लेके बहस हो जाती है, 5-6 लोग हैं तो कुछ पक्ष में भी कहेंगे कुछ विपक्ष में भी कहेंगे कि हाँ तुम सही कह रहे हो, नहीं तुम गलत कह रहे हो। ठीक है, तो पहला देखो, पहला तर्क है कि हाँ तुम बिल्कुल सही कह रहे हो। क्यों? क्योंकि इससे अंकों के एक खास सीमा के भीतर आने वाले छात्रों को एक समान स्तर का माना जा सकता है। तो उसकी बात बिल्कुल सही है, ठोस है कि हाँ ये कर देना चाहिए कि जैसे कि जिनको A+ मिली तो उसका मतलब, जैसे कि आपने अगर यूपी की बात करें तो उसमें CCC exam एक होता है, कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट जो फुल फॉर्म है इसकी, तो उसमें ग्रेड मिलती है। तो जैसे ए ग्रेड किसी का आ गया तो ये एक समान स्तर के हम मान सकते हैं, बी ग्रेड वालों को एक समान स्तर का मान सकते हैं। बिल्कुल सही बात है, सब लोग सहमत हो गए। फिर अचानक से दूसरा बोला, दूसरे ने क्या कहा कि भैया नहीं ऐसा नहीं करना चाहिए। अच्छा मुझे एक बात बताओ कि जैसे कि 10 वैकेंसी है, किसी आयोग ने या किसी डिपार्टमेंट ने 10 वैकेंसी निकाली, ठीक, अब 15 लोग जो हैं वो पहुंच गए, सब A+ वाले हैं, वैकेंसी है 10, लोग पहुंच गए 15, तो फिर उस वैकेंसी को कैसे फिल करोगे? सब तो एक A+ वाले हैं, सब एक समान स्तर के हैं। तो कह रहे हैं हाँ यार बात में तेरी भी दम है भाई, ऐसा कैसे हो जाएगा? तो फिर जब चुनिंदा कुछ सूची बनानी हो ना सेलेक्ट करने के लिए, तब ग्रेडिंग काम नहीं आएगी, फिर तो अंक ही काम आएंगे। फिर उन 15 में से 10 का चुनाव कैसे कर सकते हैं? नंबरों के द्वारा, कि किसके ज़्यादा मार्क्स हैं वो सेलेक्ट होंगे, कम वालों को नहीं किया जाएगा। तो दूसरे का भी तर्क जो है यही लिखा हुआ है, देखो कि नहीं, जब चुनिंदा सूची बनानी हो तो छात्रों का स्थान तय करने में कठिनाई होगी। बिल्कुल सही बात है। तो दोनों ही तर्क कैसे हैं? सही। अब इसका बीच का रास्ता क्या निकल सकता है कि भैया ग्रेडिंग के साथ साथ नंबर भी दो कि इसके इतने नंबर हैं और इस कैटेगरी में आ रहा है, ये इसका बीच का रास्ता हो सकता है। क्लियर हो गया? तो वही बात होगी, एक हाँ में होगा एक ना में होगा, इस तरीके से ही चलेंगे ये क्वेश्चन। ठीक है, उम्मीद कर रहा हूँ बहुत अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 5।
5 में क्या कहा गया है जी, 5 को देखो जरा। क्वेश्चन नंबर 5 है, क्या भारत में मृदु जल के पेय पर पूरी तरीके से रोक लगा देनी चाहिए? मृदु जल के पेय यानी मृदु जल क्या सॉफ्ट ड्रिंक, उनको पीने से पूरी तरीके से रोक लगा देनी चाहिए, बंद कर देना चाहिए सॉफ्ट ड्रिंक्स को। पहले एक के मन में फिर से सवाल आ गया, फिर आपके दोस्त एक बोला, पहला तर्क कह रहे हैं नहीं लगा नहीं चाहिए, ग्राहक के ऊपर छोड़ दो, उसकी मर्जी, पिए ना पिए, वो तो उसके ऊपर मर्जी करती है, ग्राहक के ऊपर छोड़ दो, वो खरीदे उसकी मर्जी है। ठीक, तो पहला जो है तर्क बिल्कुल ठोस हो गया, ग्राहक के ऊपर छोड़ देना चाहिए। दूसरा कह रहा है कि हाँ लगा देनी चाहिए। क्यों लगा देनी चाहिए? उससे पूछा हाँ भाई क्यों लगा देनी चाहिए, कि इस पेय पदार्थ में बहुत से हानिकारक रासायनिक पदार्थ मिले होते हैं, अतः इस पर रोक लगा देनी चाहिए। तो सेकंड वाला तर्क, सेकंड वाले से कह रहे हैं तुझे कैसे पता रासायनिक पदार्थ मिले होते हैं, तुझे कैसे पता है उसमें रासायनिक पदार्थ, ना तो उस पर कोई चेतावनी लिखी होती है ना कोई वार्निंग लिखी होती है, तो फिर तू कैसे कह सकता है रासायनिक पदार्थ मिले हो सकते हैं। ठीक है, ये तेरी जो बात है ये भाई पूर्व धारणा हो सकती है कि कोई ऐसा स्टेटमेंट दे रहा है कि मृदु जल के पेय, जो पेय हैं, जो सॉफ्ट ड्रिंक्स हैं, उन पर रोक लगा दो। अब ऐसा कोई स्टेटमेंट क्यों देगा कि कहीं ना कहीं उनको पीने से लोग बीमार हो रहे होंगे, यानी कि उसमें रासायनिक कुछ ऐसे पदार्थ मिले हुए होंगे जो नुकसान पहुंचाते होंगे। तो ये पूर्व धारणा तो हो सकती है, लेकिन ये तर्क नहीं हो सकता। ग्राहक के ऊपर छोड़ दो ना, उसकी मर्जी, वो कोई सा भी पेय पदार्थ खरीदे। तो ये सेकंड वाला कैसा हो गया, सेकंड वाला ठोस नहीं है, फर्स्ट वाला ठोस है। तो आपके प्रश्न का उत्तर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ए। उम्मीद कर रहा हूँ क्लियर हो रहा होगा, बहुत अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। ठीक है, अगला सवाल क्या है, क्वेश्चन नंबर 6। 6 को देखो क्या है। 6 में कहा गया है जी, क्या सभी व्यावसायिक पाठ्यक्रमों के लिए सभी प्राइवेट कॉलेजों के लिए एक ही प्रवेश परीक्षा का आयोजन अनिवार्य कर देना चाहिए? यानी कि जितने भी व्यावसायिक पाठ्यक्रम हैं, जैसे कि यहाँ बीटेक हो गया, या कोई जो है इंजीनियर बनना चाह रहा है, कोई मेडिकल लाइन में जाना चाह रहा है, तो सबका क्या एक ही एंट्रेंस एग्ज़ाम कर देना चाहिए सभी प्राइवेट कॉलेजेस को? तो इसमें तो सीधे से पता चल रहा है, आप तुरंत जवाब दे दोगे। जैसे कि एक मित्र ने तुरंत जवाब दिया कि पहला तर्क कह रहा है हाँ, विद्यार्थियों को सभी कॉलेजों के लिए विचार करने का अवसर मिले, यह सुनिश्चित करने हेतु प्रवेश परीक्षाओं के तारीखों में टकराव नहीं होगा, यानी कि तारीखों में टकराव टालने के लिए यह जरूरी है। तो सिर्फ तारीखों में टकराव टालने के लिए ऐसा कर सकते हैं क्या हम कि तारीखों में टकराव ना हो? तो भैया जो है इंजीनियरिंग का एग्ज़ाम और तुम्हारा मेडिकल के लिए जो एग्ज़ाम, सभी पाठ्यक्रमों का जो एक ही कॉमन एंट्रेंस कर दो, तो क्या ऐसा पॉसिबल है?
सिर्फ इतना सा कि तारीखों का टकराव टालने के लिए ऐसा कर दो। अब जो लोग मेडिकल से जुड़े हुए हैं वो इंजीनियरिंग लाइन का क्या जाने, और जो इंजीनियरिंग से जुड़े हुए हैं मेडिकल का क्या जाने। उन्होंने जब पढ़ी नहीं है, एक ने तो आपका जो है 11th में बायो पढ़ी, एक ने मैथ पढ़ा, तो बायो की चीज़ कहाँ से जानेगा। जो डीपली चीज़ें हैं, नॉलेज तो होगी लेकिन इतनी नॉलेज थोड़ी ना होगी, तो एंट्रेंस एग्जाम एक कैसा हो जाएगा। भाई तेरी बात बिल्कुल गलत है, उससे कह दिया। अब दूसरे से पूछा, दूसरे ने क्या कहा, आपने एक सवाल पूछा तो दूसरे ने कहा क्या कि नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? ये कॉलेजों के ग्रेड के आधार पर परीक्षाओं के कठिनाई के अलग अलग स्तरों की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए यह संभव नहीं है। बिल्कुल सही बात है। कॉलेजों के अलग अलग अपने ग्रेड होते हैं, जैसे कोई प्राइवेट कॉलेज है कि ये ए ग्रेड कॉलेज है, ये बी ग्रेड कॉलेज है, कि ये ए कैटेगरी में, बी कैटेगरी में, तो सबका अपना अपना एंट्रेंस एग्ज़ाम अलग होगा ना, सबका अपना। अब एक ही स्तर का तुम एग्ज़ाम बना दोगे, ए प्लस के लिए भी, बी प्लस बी ग्रेड वालों के लिए भी, तो इसकी बात कहीं ना कहीं बिल्कुल ठोस है कि ऐसा संभव है ही नहीं। आप प्रत्येक व्यावसायिक पाठ्यक्रम का एंट्रेंस टेस्ट एक कैसे ले सकते हैं, तो ये बात बिल्कुल सही है। तो तर्क सेकंड ठोस हो गया, तो ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का उत्तर हो गया। ठीक है, जितने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप इसमें करोगे, कथन को पढ़ के वही फील करो, इस टॉपिक को फील करोगे कि हम 5-6 लोग बैठे हैं, किसी के मन में अचानक क्वेश्चन आ जाता है, कुछ उसके पक्ष में बोलेंगे, कुछ विपक्ष में बोलेंगे, लेकिन जो पक्ष में बोल रहा है उसका एक्सप्लेनेशन सुनो, जो विपक्ष में बोल रहा है उसका भी एक्सप्लेनेशन सुनो, फिर डिसीजन लिया जाएगा कि हाँ भाई तेरी बात सही है, तेरा तर्क ठोस है, तेरा भी तर्क ठोस है, फिर बीच का रास्ता निकलेगा। यहाँ हमें बीच का रास्ता नहीं निकालना, वो तो मीटिंग्स वगैरह में होता है। जब भी कोई प्लान होता है, जैसे कैबिनेट की मीटिंग बैठी हुई है, एक किसी के जैसे नेता या प्रधानमंत्री को मान लो, उनके मन में कोई विचार है कि हम ऐसा करने की सोच रहे हैं, तो मंत्री लोग कुछ पक्ष में कहेंगे, कुछ विपक्ष में बोलेंगे, कुछ पक्ष में बोलेंगे, कुछ विपक्ष में, सब अपनी अपनी राय देंगे, फिर बीच का रास्ता निकलेगा। यहाँ हमें बीच का रास्ता नहीं निकालना, हमें तो बस ये बताना कौन सा तर्क ठोस होगा, कौन सा नहीं होगा। ठीक है, बस इतनी सी बात है। ठीक, बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। Question number 7, next question screen पर आ चुका है। क्वेश्चन नंबर 7 देखो, <clears throat> सॉरी, क्या प्राइवेट कॉलेजों में प्रवेश हेतु प्रबंधकों का कोटा बढ़ा दिया जाना चाहिए? जितने भी प्राइवेट कॉलेजेस हैं उसमें प्रबंधकों का कोटा बढ़ जाना चाहिए, यानी कि मैनेजमेंट की सीटें बढ़ा देनी चाहिए प्राइवेट कॉलेजेस में। फिर से आप 5-6 लोग मित्र बैठे हुए हैं, एक के मन में सवाल आया, फिर पक्ष या विपक्ष में बातें होंगी, तो एक मित्र कह रहा है आपका कि नहीं ऐसा नहीं करना चाहिए। उससे पूछा भाई क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि इससे योग्य विद्यार्थी अच्छे कॉलेजों में प्रवेश पाने से वंचित रह जाएंगे। बात बिल्कुल सही है बंदे की कि हाँ भाई बिल्कुल सही कह रहा है कि अगर ऐसा कर दिया जाएगा, मैनेजमेंट की सीटें बढ़ गई, जैसे 100 सीट हैं बीटेक के फर्स्ट ईयर में, जैसे कोई ब्रांच ले लो, कोई भी ब्रांच, कंप्यूटर साइंस की ब्रांच ले लो, तो उसमें 100 सीटें हैं। अब 100 सीटों में से मैनेजमेंट की पहले 10 सीटें होती हैं, यानी कि मैनेजमेंट जो है वो 10 लोगों का एडमिशन 90 का बाहर चलेगा और 10 का जो है वो अपने आप अपने कोटे से रखेगा, चाहे पैसे लेके रखे या कुछ भी, या जान पहचान को कोई एडमिशन दे दे। तो क्या इन सीटों को बढ़ा देना चाहिए? अब पहले 10 सीट थी, अब क्या उसको 20 या 25 कर देना चाहिए? तो जब 20 या 25 होंगे, पहले 90 लोग एडमिशन ले रहे थे, अब कितने अगर 20 का सीटें हो गई मैनेजमेंट की तो कितने लेंगे? 80। तो जो 10 लोग हैं जो प्रतिभावान हैं वो वंचित रह जाएंगे एडमिशन लेने से। बिल्कुल ठोस बात है, ठीक। सेकंड तर्क में क्या कहा गया है कि हाँ बढ़ा देना चाहिए। क्यों? यदि कॉलेज स्वयं निधिकृत है तो उन्हें प्रवेश हेतु अपने स्वयं के मानदंड निर्धारित करने की छूट मिलनी चाहिए। तो ये वाला तर्क कैसा कह दिया, सब लोगों ने मिलकर कह दिया नहीं भाई तेरा तर्क सही नहीं है, अगर प्राइवेट कॉलेज है तो वो अपनी मनमानी थोड़ी ना चलाएगा, रहेगा तो गवर्नमेंट की गाइडलाइन के अंदर, अगर गवर्नमेंट की गाइडलाइन के अंदर नहीं रहेगा तो फिर क्या होगा, गवर्नमेंट उसका लाइसेंस कैंसिल कर देगी। लाइसेंस कैंसिल का मतलब जो है मान्यता रद्द कर देगी इस कॉलेज की, अगर कोई तुम डिग्री कर भी रहे हो कोई मान्यता नहीं है। तो गवर्नमेंट के अंदर ऐसे तो मनमानी करने लगेंगे भैया, 100 में से 80 सीटें भी रखने लगेंगे मैनेजमेंट कोटे वाले, 20 का बाहर से एडमिशन लेंगे कि मेरी जान पहचान के पैसा लेके रिश्वत लेके, तो ऐसे तो मनमानी हो जाएगी ना। तो ऐसा ये वाली तेरी बात बिल्कुल गलत है भाई, तेरी बात गलत है, पहला वाला सही कह रहा। तो आपके प्रश्न का उत्तर हो गया ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है? उम्मीद है अच्छे से क्लियर होता चला जा रहा होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 में कहा गया है क्या भारत के सभी निजी अस्पतालों का प्रबंधन सरकार को अपने हाथ में ले लेना चाहिए? क्वेश्चन नंबर 8, पहला सवाल। मीटिंग चल रही है आप दोस्तों की, एक के मन में सवाल आ गया क्या कि क्या भारत के जितने भी प्राइवेट हॉस्पिटल हैं, ये जिन्होंने लूट मचा रखी है, इनका जो प्रबंधन है वो सरकार को अपने हाथ में ले लेना चाहिए, इनका मैनेजमेंट। तो इसके तर्क या वितर्क में बातें होंगी, ठीक है। अगर इन तर्कों को अगर ना भी पढ़ो ना तो आपके मन में तुरंत विचार आ जाएगा कि क्या होना चाहिए। पहला तर्क कह रहे हैं हाँ ले लेना चाहिए। अब उससे पूछा क्यों भाई, कारण तो बता। तो उसने कहा इससे इन अस्पतालों द्वारा रोगियों को दी जाने वाली सेवाओं में काफ़ी ज़्यादा सुधार होगा। तो ये बात कैसी हो गई, गलत हो गई। क्यों? अब तुरंत ही दूसरा उसका पलटवार करके ये कहेगा ये सरकारी अस्पताल तो संभाले ना जा रहा है गवर्नमेंट से, प्राइवेट का और जो है मैनेजमेंट अपने हाथ में ले लो। सरकारी अस्पतालों की हालत इतनी बुरी हो रही है, वहाँ तो दवाइयाँ टाइम से ना मिल पाती हैं, दवाइयाँ जो हैं मशीनें ना हैं, और प्राइवेट का और दे दो इनके हाथ में, तुरंत उसका खंडन कर देंगे इस बात का। तो ये वाला तर्क कैसा हो गया, बिल्कुल गलत हो गया। फील करके करोगे टॉपिक अपने आप सही होता चला जाएगा, ठीक है। सेकंड तर्क में क्या कहा गया है, सेकंड एक आप ही का मित्र वो कह रहा है कि भाई ऐसा नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए कि इन अस्पतालों का प्रबंधन करने के लिए सरकार के पास पर्याप्त वित्तीय और मानव संसाधन नहीं है। बिल्कुल सही बात है, अगर पर्याप्त मानव संसाधन या वित्तीय संसाधन होते तो फिर वो सरकारी कॉलेजों को ही, सॉरी सरकारी अस्पतालों को ही ऐसा ना कर देते।
सरकारी अस्पतालों को इस तरीके कर देता कि लोगों को प्राइवेट में जाने की ज़रूरत ही ना पड़ती। जब सरकारी का प्रबंधन नहीं संभल रहा था तभी तो प्राइवेट कॉलेजेस खुले, सॉरी प्राइवेट अस्पताल खुले। कॉलेज आ रहा है बार बार ध्यान में कि अगर सरकारी अस्पतालों में सुविधा अच्छे से मुहैया कराई जाती तो फिर ये निजी अस्पताल खुलते ही क्यों। इसलिए तो प्राइवेट अस्पताल खुले हैं कि कोई सरकारी में ध्यान नहीं दिया जाता। तो तेरी बात बिल्कुल सही है, हाँ हम सब तो तेरे से सहमत हैं, बाकी मित्रों ने उससे कहा। तो सेकंड तर्क कैसा हो गया, ठोस हो गया। तो आपके प्रश्न का उत्तर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, समझ में आ रहा है, बहुत अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 आपके स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन नंबर 9 में कहा गया है, क्या निजी क्षेत्र के सभी संगठनों के लिए सामाजिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए कोटे का आरक्षण अनिवार्य करना चाहिए? निजी संगठन का मतलब क्या हुआ, जितने भी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है या प्राइवेट कंपनीज हैं, जैसे कि कोई फैक्ट्री मान लो, किसी ने कोई फैक्ट्री लगाई तो उस फैक्ट्री में जो वो वर्करों को रख रहा है तो उसमें ओबीसी का कोटा रखना चाहिए। यही बात कहिए कि पिछड़े वर्गों के लिए कोटे का आरक्षण अनिवार्य, जो पिछड़े हैं, जो आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हैं, उनके लिए एक अलग से कोटा बनाना चाहिए कि जैसे कि अगर तुम्हारी फैक्ट्री में या तुम्हारी कंपनी में 100 वर्कर हैं या 100 आपके एम्प्लॉयज़ हैं, तो उसमें से आप जो है 20 या 25 जो है पिछड़े वर्गों को रखोगे, जो आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हैं उनको रखोगे। भैया ये कोई ज़रूरी है, कोई सरकारी डिपार्टमेंट में तो एक बार को कर भी सकते हैं, प्राइवेट में तुरंत आप तर्क नहीं पढ़ोगे तुरंत आपके मन में एक ख्याल आ जाए। कथन को ही अगर ध्यान से पढ़ा है तो आप खुद ही तर्क का अनुमान लगा लोगे कौन सा सही है कौन सा नहीं है। एक जब ये बात आपसे कही गई, एक मित्र ने एक सवाल आया इस तरीके से आपसे पूछा, तो तुरंत ही आपके मन में जवाब आ गया होगा। अब तर्क भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं कि भाई ऐसा कोई ज़रूरी थोड़ी, अगर हमें तो अपनी कंपनी को आगे बढ़ाना है, हम कोई समाज सेवा के लिए थोड़ी ना बैठे हैं, समाज सेवा के लिए सरकार है, सरकार जो है आरक्षण रखे, जो कार्यकुशल जो अच्छा होगा, जैसे कि अगर मैं किसी फैक्ट्री की ही बात करूं, जो मजदूर कार्यकुशल होगा, चाहे वो किसी भी जाति से आ रहा हो, पिछड़ा हो या ना हो, कार्यकुशल को रखेंगे। हमें तो अपनी फैक्ट्री को आगे ले जाना है, हम आरक्षण क्यों दें। ठीक है, अब इतनी ही बात सुनते ही आप तुरंत अंदाज़ा लगा लोगे। पहला तर्क कह रहा है, एक कह रहा है कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए। क्यों? अब उसका इसमें से निजी क्षेत्र के संगठन सरकारी नियमों द्वारा अभिशासित नहीं होने चाहिए। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही कह रहा है कि निजी क्षेत्र जो है वो उसने अपनी कंपनी लगाई है, वो बर्बाद होने के लिए थोड़ी ना लगाई है कि 100 एम्प्लॉयज़ हैं उसमें 20-25 मैं उनको रख दूँ जो आर्थिक रूप से पिछड़े हैं, काम उन्हें आता ना, तो मैं उन्हें क्यों रखूँ, मैं तो उनको रखूँ जो कार्यकुशल होंगे। और सेकंड सेकंड तर्क में क्या है? सेकंड तर्क में हाँ, निजी क्षेत्र के संगठनों को भी सामाजिक रूप से पिछड़े वर्गों के उत्थान में योगदान देना चाहिए। बिल्कुल गलत बात है। उत्थान इसी चीज़ से थोड़ी ना देगा सामाजिक रूप से। अगर कोई चीज़, कोई विपदा, जैसे इस समय विपदा चली हुई है, तो वो डोनेट कर सकता है पीएम केयर फंड में या जो भी है राज्य सरकार के फंड, उसमें फंड में दान कर सकता है। लेकिन ऐसे थोड़ी ना कि समाज सेवा वो इस तरीके से करेगा, उसका बट्टा बैठ जाएगा। बैठ जाएगा कि नहीं? जब कार्यकुशल मजदूर होंगे ना कि 20 को तो है तुम्हें ऐसे रखना, पहले तो उन्हें सिखाएगा वो, अब फिर वो गलतियां करेंगे। तो इस तरीके से प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इसका जिम्मेदारी नहीं है समाज सुधार की, समाज सुधार के लिए सरकार है। तो पहले वाले का तर्क बिल्कुल सही है, दूसरा गलत। तो आपके प्रश्न का उत्तर क्या हो गया? Option number A. ठीक है, क्लियर हो रहा है? ठीक। कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दे दिया करो, क्योंकि ये टॉपिक ऐसे Logical Reasoning के ऐसे चल रहे हैं कि इसमें लगता ये सही है, हो जाता कुछ और है। ठीक है, क्योंकि हम कथन से थोड़ा सा अलग हट जाते हैं। अगला सवाल क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 देखो। 10 में क्या कहा गया है? क्या भारतवर्ष में खेती बाड़ी के लिए, क्या भारतवर्ष में खेती बाड़ी के लिए भूमिगत जल यानी ग्राउंड वाटर प्रयोग करने पर प्रतिबंध लगाना चाहिए? जो ग्राउंड वाटर है उसके प्रयोग पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए। अब फिर से मित्रों एक के मन में सवाल आ गया, दूसरा बोल रहा है, पहला ये कहेगा हाँ में, दूसरा कहेगा ना में, कि हाँ यार लगा दो प्रतिबंध। क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा भूमिगत जल खींचा जा चुका है, अब और ज़्यादा खींचा गया तो मुश्किलें पैदा होंगी। दूसरा कह रहा है नहीं ऐसा कैसे कर दोगे तुम, वर्षा टाइम पे होती नहीं है तो खेती तो सारी बर्बाद हो जाएगी पहले ही, यानी कि भूमिगत जल तो बाद में ख़त्म होगा, पहले हम ख़त्म हो जाएंगे। कि जब खेती ना होगी, जब पानी ना मिलेगा, एक जरिया यही तो होता है, वर्षा टाइम पे होती नहीं है। तुरंत आपके मन में जवाब आ गए होंगे। अब इनको देखो, अब तर्क को पढ़ के देख लो। पहला तर्क है कि नहीं, खेती बाड़ी पर इसका बड़ा बुरा प्रभाव पड़ेगा क्योंकि सिंचाई के लिए अन्य सुविधाएं हैं ही नहीं। ठीक है, ग्राउंड वाटर ही से ही तो सिंचाई होती है ज़्यादातर। तो पहला तर्क कैसा हो गया आपका? बिल्कुल सही। दूसरे में क्या कहा गया है कि हाँ, इससे पारिस्थितिक संतुलन यानी कि इकोलॉजिकल बैलेंस पर बड़ा प्रभाव पड़ेगा क्योंकि खेती के लिए काफ़ी भूमिगत जल खींचा जा चुका है। तो दोनों के ही तर्क कैसे हैं? बिल्कुल ठोस हैं। अब आप ये कहोगे तो दोनों के तर्क ठोस हैं तो वो बीच का रास्ता हमें नहीं निकालना, हमें इस टॉपिक में बीच का रास्ता निकालना ही नहीं है। हमें तो बस ठोस की बात करनी है कि हाँ तुम्हारी बात भी सही है, तुम्हारी बात भी ठोस है और तुम्हारी बात भी ठोस है। समझ में आ रहा है? ठीक, बहुत अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। अब बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर।
क्वेश्चन नंबर 11 में क्या कहा गया है उसको देखो। जितने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करोगे उतना ही ये टॉपिक क्लियर होगा, ठीक है। और फील करके करो टॉपिक को कि हम 5 लोग बैठे हैं, एक के मन में ये सवाल आ गया, फिर उस पर बहस चल रही है, कुछ पक्ष में कह रहे हैं कुछ विपक्ष में। अगला क्वेश्चन नंबर 11 है, क्या एक कैलेंडर वर्ष के भीतर किसी भी देश द्वारा खेले जाने वाले एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैचों की संख्या सीमित होनी चाहिए? एक के मन में एक सवाल आ गया कि यार ये एक साल में जो इतने वनडे इंटरनेशनल हो जाते हैं इनकी संख्या सीमित होनी चाहिए। क्यों होनी चाहिए? कि अभी तो जो है वेस्ट इंडीज का दौरा हुआ इस महीने, फिर अगले महीने ऑस्ट्रेलिया, फिर इंग्लैंड हो गया, फिर न्यूजीलैंड हो गया, तो ऐसे तो जो है लगातार मैचेस होंगे, तो इससे तो खिलाड़ी बर्बाद हो जाएंगे, उन्हें रेस्ट का समय ही नहीं मिल रहा, उन्हें रेस्ट का टाइम नहीं मिल रहा, तो ये संख्या जो है वो सीमित होनी चाहिए। आपके मन में खुद तर्क वितर्क आने लगे इस कथन को पढ़ते ही, ठीक है। अब इनके तर्क पढ़ लेते हैं। जैसे कि पहला तर्क इन्होंने क्या दिया है, पहला तर्क देखते हैं। पहला तर्क कहा है कि नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, सीमित नहीं होना चाहिए। क्यों? प्रत्येक देश को जितने चाहे उतने मैच खेलने की स्वतंत्रता होनी चाहिए। कैसा हो गया? गलत हो गया। प्रत्येक देश को स्वतंत्रता, स्वतंत्रता का मतलब ये थोड़ी ना प्रत्येक वर्ड आ गया यहाँ पे, प्रत्येक देश, प्रत्येक देश की स्वतंत्रता। अब स्वतंत्रता का मतलब ये नहीं कि तुम डेली मैच खेलने लगो, ये international level one day international मैचों की बात हो रही है। ये जनरली नहीं कि जो हम बचपन में कि डेली हमें मैच चाहिए, हम तो 5-6 ओवरों के लिए डेली जो है बैट उठाए स्कूल से आने के बाद और चल दिए खेलने, कि हम तो बर्बाद ना हो रहे हैं, हमें तो और मज़ा आता है। तो वो मनोरंजन के लिए खेलते हैं, ये जो है देश को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो पहला तर्क भाई तेरा तर्क बिल्कुल सही नहीं है। दूसरे ने क्या तर्क दिया? दूसरे ने जो तर्क दिया है वही दिया, हाँ अन्यथा उच्च क्रम के खिलाड़ी शीघ्र ही बर्बाद यानी बर्न आउट हो जाएंगे। बिल्कुल सही बात है कि अगर तुम रेगुलर मैचेस खेल सीमित नहीं रखोगे मैचों की संख्या, तो बार बार उन्हें लगातार मैच खेलने तो रेस्ट का मौका ही नहीं मिल रहा है, थोड़ा बहुत रेस्ट भी तो चाहिए, तो वो तो शीर्ष क्रम के जितने भी खिलाड़ी बर्बाद हो जाएंगे, बर्बाद हो जाएंगे तो फिर टीम कैसे चलेगी, ठीक है। कोई भी देश ये थोड़ी ना चाहता है कि मेरी टीम अगर कहीं बाहर जा रही है या अपने देश में खेल रही है तो वो हार जाए, नाक कटाए। तो दूसरे वाले का तर्क बिल्कुल ठोस है। क्लियर है? तो आपके प्रश्न का उत्तर क्या हो गया? Option number B. उम्मीद है अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 12 में क्या कहा गया है उसको ध्यान से देखो। क्या नगर विकास प्राधिकारियों को शॉपिंग मॉलों के निर्माण को प्रोत्साहित करना चाहिए जिसके परिणामस्वरूप छोटी दुकानें बंद हो जाएंगी? आपसे एक क्वेश्चन, ये फिर से एक के मन में एक सवाल आ गया, आप 5-6 मित्र बैठे हो कि यार ये सरकार जो है नगर विकास प्राधिकरण जो है प्राधिकारियों को शॉपिंग मॉलों के निर्माण को प्रोत्साहित करना चाहिए कि यानी कि शॉपिंग मॉल बनाओ ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक। और ये भी कह दिया कि जिसके परिणामस्वरूप छोटी दुकानें बंद हो जाएंगी। तो तर्क क्या, अब अपने आप खुद ही सोचोगे कि यार देखा जाए तो कर देना चाहिए ऐसा मॉल्स। क्यों? बात किसकी चल रही है? नगरों की, गांव की नहीं चल रही है, नगरों की। क्योंकि नगर में लोग इतना बिजी हो चुके हैं कि कपड़ा खरीदने तो वो यहाँ इस मार्केट में जा रहे हैं, गफ्फार मार्केट में जा रहे हैं, और जो है लैपटॉप सही कराने खान मार्केट जा रहे हैं। इस तरीके से तो एक ही छत के नीचे शॉपिंग करने जा रहे हैं, तो कपड़े खरीदने वहाँ जा रहे हैं, ग्रोसरी का आइटम खरीदने वहाँ, तो शॉपिंग मॉल में एक ही जगह सारी चीज़ें मिल जाएंगी तो उनका समय बचेगा। नगरों की बात चल रही, गाँव की नहीं, तर्क के रूप में अगर बात करो तो ठीक है। अब दूसरा कह रहा है कि अगर ऐसा करोगे तो जो छोटे दुकानदार हैं फिर उन पर कौन जाएगा, वो तो बर्बाद ही हो जाएंगे। ठीक, आपके मन में तुरंत ये सवाल आए होंगे, तर्क आए होंगे। अब इनको मैच करा के देख लो। पहला तर्क कह रहे हैं कि हाँ बंद कर देना, यानी कि शॉपिंग मॉलों के निर्माण को प्रोत्साहित करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? क्योंकि शॉपिंग मॉल में एक ही छत के नीचे हर एक चीज़ सस्ती दर पर मिल सकती है। बिल्कुल सही बात कह रहा है वो कि हाँ, कि एक ही जगह मिल जाएंगी सारी चीज़ें, समय बचेगा। दूसरा कह रहा है कि नहीं भाई, ऐसा नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? बहुत से लोगों के लिए रोज़मर्रा की खरीदारी के लिए शॉपिंग मॉल में जाना सुविधाजनक नहीं होगा। ऐसा थोड़ी कि शहर में सब लोग जो हैं वो हाई फाई रह रहे हैं, शहर में ऐसा थोड़ी ना कि सब लोग हाई फाई रह रहे हैं। तो सेकंड वाला भी आपका कैसा हो गया, सही हो गया। तो उनके लिए मॉल जाना थोड़ा सा ये भी नहीं कि सुविधा ही हो, छोटी दुकानों से खरीदेंगे वो। तो दोनों बात कैसी है, सही। बीच का रास्ता नहीं निकालना आपको, बस तर्क बताना है। तो 12 का आपका क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ई। समझ में आ रहा है? बहुत अच्छे से कथन को पढ़ के फील करके क्वेश्चन करोगे तो बहुत जल्दी और बहुत आसानी से आप आंसर तक, वो भी सही आंसर तक पहुंच जाएंगे। ठीक, बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, क्वेश्चन नंबर 13। में कहा गया है कि क्या फल उगाने वाले पौधे और पेड़ों के अनुरक्षण के लिए कीटनाशकों के प्रयोग पर पूर्णतः प्रतिबंध लगाया जाना चाहिए। अब फिर से एक के मन में सवाल आ गया कि जो फल वाले पौधे हैं, जो फल हमें देते हैं, जैसे आम हो गया, अमरूद हो गया, तो कीटों से उन्हें बचाने के लिए जो कीटनाशक का प्रयोग किसान करता है या माली करता है, तो उसके प्रयोग पर, कीटनाशक के प्रयोग पर पूर्णतः प्रतिबंध लगा देना चाहिए। तो फिर से आपके मन में सवाल आएगा, हाँ बिल्कुल सही बात है, ये कीटनाशक जो है वो फलों में आते हैं जिससे जो है नुकसान हो रहा है शरीर को, कैंसर जैसी बीमारी हो रही है। दूसरा कहेगा और अच्छा एक बात बताइए, अगर कीटनाशकों का प्रयोग ना करने के तो आम खा लोगे तुम, अमरूद खा लोगे? बताओ, कीड़े लगा अमरूद या कीड़े लगा आम खा लोगे जिसमें कीड़े लग रहे हों?
तो बात कैसी है, दोनों की सही हो रही है। तर्कों को पढ़ते हैं, ये तो हमने अपना मन से सोचा, आपस में जब फील करके करो। पहला तर्क, नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये सभी पौधे और पेड़ कीटों के आक्रमण से नष्ट हो जाएंगे, इससे किसानों को गंभीर आर्थिक नुकसान होगा, हानि होगी। बिल्कुल सही बात है, किसानों को भी हानि होगी और फिर हमें फल भी खाने को नहीं मिलेंगे जब बेकार हो जाएंगे सारे पेड़ पौधे कीटनाशकों की वजह से। ठीक, तो इसलिए तो प्रयोग करता है किसान। ठीक, दूसरा उसने कहा हाँ, फिर से वो याद जो मैं आपसे अभी थोड़ी देर पहले कह रहा हूँ, एक कह रहा हाँ पूर्णतः प्रतिबंध लग जाना चाहिए। क्यों लग जाना चाहिए? क्योंकि कीटनाशकों में खतरनाक रसायनों का प्रयोग किया जाता है जो फलों में प्रवेश कर उनके उपभोक्ताओं के लिए स्वास्थ्य की गंभीर समस्याएं पैदा कर सकते हैं। तो दोनों की बात कैसी है, सही है, लेकिन ये दोनों एक्सप्लेनेशन जो हैं वो एक दूसरे के विपरीत हैं, एक दूसरे के विपरीत हैं। एक विपरीत कैसे कि एक में बात कही जा रही करने की, एक में ना करने की। तो जब ऐसी कंडीशन होगी तो इसका आंसर आप ई नहीं देंगे, इसका आंसर क्या देंगे, सी। ठीक है, इसका आंसर क्या देंगे, सी। अब इसी तरीके के क्वेश्चन को ध्यान से समझना है कि ऑप्शन नंबर सी कब देना और ई कब देना है। यहाँ जो बात कही गई है कि एक में तो कह रहे हैं कि प्रयोग कर लो और एक में कह रहे हैं नहीं करो। बात आ रही है क्या है कि विपरीत हो रहे हैं ना एक दूसरे के। अगर आप प्रयोग करोगे तो फिर ये खतरा, नहीं करोगे तो ये खतरा। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी या तो पहला ठोस हो सकता है या फिर दूसरा हो सकता है। क्लियर है, समझ में आया अच्छे से? ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14। 14 में क्या कहा गया है उसको देखो एक बार। क्या भारत में बड़े शहरों में घरेलू वस्तुएं बेचने वाली सभी छोटी दुकानें बंद कर देनी चाहिए? पूरे भारत की बात हो रही है। क्वेश्चन नंबर आपका 14 है। 14 में कहा गया है कि क्या भारत में बड़े शहरों में घरेलू वस्तुएं, जितने बड़े शहर हैं, ठीक है, महानगरों की अगर बात करें तो बड़े शहरों में घरेलू वस्तुएं बेचने वाली सभी छोटी दुकानें बंद कर देनी चाहिए। जितनी भी छोटी दुकानें हैं वो क्या कर देनी चाहिए, बंद कर देनी चाहिए। अब पहला तर्क पढ़ रहे हैं हम, नहीं इन छोटी दुकानों को चलाने में सभी लोग जो बेकार हो जाएंगे, उनके पास आजीविका के लिए कमाई का कोई साधन नहीं रहेगा। तर्क बिल्कुल सही है, ऐसे कैसे बंद कर दोगे, तो फिर ये बेकार नहीं हो जाएंगे, आजीविका कैसे चलेगी उनकी। और दूसरा तर्क कह रहा है हाँ कि बड़े शहरों में जो है शॉपिंग मॉल्स में लोग एक ही छत के नीचे अपनी सारी खरीदारी करना पसंद करते हैं, इसलिए इन छोटी दुकानों को टिके रहने में ग्राहक नहीं मिलेंगे। तो दूसरे की बात भी बिल्कुल सही है। जैसे अभी मैंने थोड़ी देर पहले एक क्वेश्चन में बताया था आपको, तो उस क्वेश्चन में यही बताया था कि बड़े शहरों में लोग क्या चाहते हैं कि वो एक ही छत के नीचे सारी चीज़ें मिल जाएं। ठीक, दोनों तर्क कैसे हैं आपके, सही हैं, तो आपके प्रश्न का उत्तर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ई। क्लियर। अगला सवाल देखते हैं, अगले सवाल में क्या कहा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 15। 15 में क्या कहा गया है जी, 15 को देखो। 15 में कहा गया है क्या चीन में बने सभी खिलौनों पर भारत में रोक लग जानी चाहिए। खिलौनों का जिक्र अभी हाल ही में हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री ने अपने मन की बात में किया था, खिलौनों का जिक्र किया था, लेकिन रोज़गार की कोई बात नहीं की थी। ठीक है, एग्ज़ाम हो जाता है उसके रिज़ल्ट का पता नहीं, पहली बात तो फॉर्म भर गया, एग्ज़ाम डेट का पता नहीं, एग्ज़ाम डेट पता चल गई, एग्ज़ाम हो गया तो रिज़ल्ट का पता नहीं, रिज़ल्ट भी आ गया तो फिर ज्वाइनिंग का पता नहीं। इस चीज़ पे कभी बात नहीं होती। खिलौनों पे बात हुई, चलो वह मुद्दा नहीं है, ये पढ़ाई का टॉपिक है, उस पर वीडियो फिर बाद में बन जाएगी, पहले इस पे आते हैं। सीधा सा है, क्या एक मीटिंग कैबिनेट की बुलाई मोदी जी ने, हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने, और उसमें मंत्री लोग बैठे हैं और हमारे प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि उनके मन में विचार आया कि क्या चीन में बने सभी खिलौनों पर भारत में रोक लग जानी चाहिए। अब कुछ कैबिनेट के जो मंत्री हैं उनसे एक सवाल, उनके सामने एक सवाल रखा कि क्या ऐसा कर देना चाहिए जो चीन के बने खिलौनों हैं उन पर रोक लग जानी चाहिए भारत में। तो कुछ पक्ष में बोलें, कुछ विपक्ष में भी बोलेंगे। तो तर्क पहला कहा गया है, कुछ ने कहा कि हाँ लग जानी चाहिए, ये बहुत सस्ते होते हैं क्योंकि चाइना का माल है, सस्ता होता है, और स्थानीय खिलौने निर्माताओं को कारोबार से बाहर कर देंगे। बिल्कुल सही बात है कि ये सस्ते होते हैं। जब आदमी जो है वो सस्ती चीज़ ज़्यादा, खिलौने उन्हें पता है कि ज़्यादा चलने वाले नहीं है, बच्चों के खरीदने खेलने के लिए लेता है, ज़्यादा दिन चलेंगे नहीं, तो क्यों ज़्यादा पैसा लगाऊं। जो भारत में जो चाइना से खिलौने आ रहे हैं वो सस्ते होते हैं, तो आदमी सस्ती चीज़ खरीद लेता है कि पता तो है ही ये 2-3 दिन में तोड़ देगा बच्चा, तो क्यों पैसे ज़्यादा इन्वेस्ट करें। तो ये अगर चाइना से खिलौने आ गए, मतलब आते हैं, और इनको जब खरीदेगा इंसान ये देख कर कि ये सस्ते हैं, तो जाहिर सी बात है जो स्थानीय निर्माता हैं, यानी कि जो भारत के जो खिलौने निर्माता जो खिलौने बनाते हैं, वो जाहिर सी बात है बेकार हो जाएंगे, उनके खिलौने जब बिकेंगे ही नहीं। तो पहला तर्क जो है बिल्कुल सही है कि स्थानीय खिलौने निर्माताओं को कारोबार से बाहर कर देंगे, ठीक है, क्योंकि ये सस्ते होते हैं। दूसरा, कुछ लोगों ने तो ये कह दिया कि हाँ बैन कर देना चाहिए। दूसरे ने अब कुछ मंत्री और वो इसके विपक्ष में बोले, ठीक, क्या बोले कि नहीं, नहीं करना चाहिए। यानी कि चीन के खिलौनों को भारत में बैन नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए, उनका तर्क भी सुन लो कि भारतीय खिलौने काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं, इसलिए उनकी बिक्री पर असर नहीं पड़ेगा। तो कुछ नहीं कहा कि क्यों बंद कर रहे हो, मत करो। अगर भारतीय खिलौने अच्छी क्वालिटी के हैं तो वो मार्केट में टिके रहेंगे, यानी कि ये पैसा ही तो ज़्यादा जा रहा है, लेकिन बच्चा ज़्यादा खेलेगा, टूटेगा नहीं जल्दी से, तो उनकी क्वालिटी के ऊपर छोड़ दो, तो अपने आप ही लोग चाइना का ख़रीदना बंद कर देंगे, और जब ख़रीदना बंद कर देंगे तो वो अपने आप ही नहीं भेजेगा। तो बात बिल्कुल सही है उनकी भी कि अगर क्वालिटी है, अपने खिलौनों में उनका दम है, तो वो टक्कर झेल जाएंगे। तो दोनों बातों में दम है। तो फिर आप ये सोचोगे जब दोनों की बात सही है तो आपका आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ई हो गया। तो आप ये सोचोगे तो फिर जब दोनों की बात सही है तो फिर रास्ता क्या बीच का, तो बीच का रास्ता हमें नहीं निकालना, हमें तो बस सिर्फ ये बताना कि कौन सा तर्क ठोस है कौन सा नहीं। हाँ के साथ जो एक्सप्लेनेशन दिया है, ना के साथ जो एक्सप्लेनेशन दिया है, वो मैच करना चाहिए। समझ में आ गया? ये एक दूसरे के विपरीत कथन नहीं है, ठीक है। ये विपरीत होते तो यहाँ भी सी लग जाता। जो हमने लास्ट क्वेश्चन किया था, ठीक, उसमें कीटनाशकों वाला, वो दोनों एक साथ संभव नहीं हो रहे थे। दोनों एक साथ या तो करेंगे कीटनाशक का प्रयोग या नहीं करेंगे, दोनों एक साथ संभव नहीं है। तो जब दोनों एक साथ संभव नहीं है तो वहाँ आंसर आपका सी होगा। लेकिन यहाँ तो दोनों चीज़ें संभव हो सकती हैं एक साथ, दोनों चीज़ें एक साथ संभव हो सकती हैं, तो इसका आंसर जब दोनों ठोस हैं तो ई लगाएंगे, सी नहीं लगाएंगे। बहुत माइनर सा अंतर है सी और ई में। और ज़्यादातर आपके जो क्वेश्चन आते हैं वो ई एन दोनों सही हैं, या वाला बहुत कम देखने को मिला है, लेकिन एक एग्जाम्पल मैंने रख दिया है जिससे आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा आपके क्वेश्चन सही हो, आप क्वेश्चन पे ना अटको। क्लियर है? अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 16 क्या है। 16 में क्या कहा गया है, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 16 में कहा गया है, क्या कर्मचारियों के हड़ताल करने के अधिकार पर प्रतिबंध लगाया जाना चाहिए और उल्लंघनकर्ताओं को कड़ी सज़ा दी जानी चाहिए। एक कर्मचारी हड़ताल पे जाने की बात कह रहे हैं, कोई एक कंपनी है या एक फैक्ट्री है, उसके कर्मचारी क्या कह रहे हैं कि हड़ताल करने के अधिकार, यानी कि वो कभी भी हड़ताल पे चले जाते हैं कि इस अधिकार को जो है इनके छीन लो कि हड़ताल करोगे तो जो है तुम पे कार्रवाई हो जाएगी, ठीक है, तुम्हें फैक्ट्री से तो निकाला जाएगा, साथ साथ कार्रवाई होगी। क्यों? क्योंकि इसने कहा है कि उल्लंघनकर्ताओं को कड़ी सज़ा दी जानी चाहिए, स्टेटमेंट में दिया है। जितनी फैक्ट्रीज होती हैं, ठीक। अब आपने देखा होगा एक मूवी थी अनिल कपूर की लाडला मूवी, उसमें वो यूनियन लीडर बन जाता है। तो इसलिए जितनी भी फैक्ट्री होती हैं उसमें वर्करों का एक लीडर होता है जो वर्करों की बात मालिकों तक पहुंचाता है, ठीक है, जो जितनी भी फैक्ट्रीज होती हैं, जैसे कि कोई कपड़ा उद्योग की फैक्ट्री हो या खिलौने बनाने की ही हो, ठीक है, तो उसमें जो वर्कर काम करते हैं तो उनका एक लीडर होता है जो वर्करों की बात को मालिक तक पहुंचाता है कि इनको ये समस्याएं हैं। ठीक, तो अब ये बात कही जा रही है कि हड़ताल पे चले जाते हैं कभी भी, तो कंपनी ने सोचा कि इन पे उल्लंघन करता जो इस तरीके के हरकतें कर रहे हैं इन पे कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। तो पहला तर्क कह रहे हैं, पहले तर्क में क्या कहा गया है, हाँ, संगठनों का कार्य सुचारू रूप से चले यह सुनिश्चित करने का और संगठन कुछ भी चला लेगा ऐसा कर्मचारियों की मान्यता रोकने का यही एक तरीका है। कैसा हो गया? गलत। यही एक तरीका, यानी कि केवल एक तरीका या एकमात्र तरीका, केवल एकमात्र ऐसे शब्द आ जाएं तो वो कैसा होगा, तर्क कभी ठोस नहीं हो सकता। स्टार्टिंग में बताया था इन शब्दों को, तो वीडियो को पूरा देखा करो, बीच में कुछ ऐसी बातें होती हैं कुछ लोग स्किप कर देते हैं। तो ये Logical Reasoning है, इतनी आसान नहीं है। मैं ये नहीं कहता कि आपने आज से पहले नहीं पढ़ी और बहुत अच्छे ट्यूटर पढ़े हैं जिन्होंने अच्छे से पढ़ाया भी है, जो अच्छे अच्छे ट्यूटर हैं उन्होंने अच्छे से पढ़ाया भी है, लेकिन फिर भी हमारी समस्या रह जाती है। तो मैंने एक प्रयास किया है कि ये टॉपिक आपका अच्छे से क्लियर हो जाए। ठीक है, तो पहला कैसा हो गया? गलत। पहला गलत क्यों हुआ? क्योंकि उसने कह दी यही एक तरीका है, केवल एक तरीका, केवल एकमात्र आदि शब्द आए तो कैसा होता है, वो ठोस नहीं होता, स्टार्टिंग में बताया था। अब सेकंड में क्या कह रहे हैं वो सेकंड को और पढ़ लो। सेकंड में कहा जा रहा है क्या कि सेकंड में है कि नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, उल्लंघनकर्ताओं पर सजाए की बात नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि इसका परिणाम एक तंत्रीय संगठनात्मक प्रशासन होगा और इससे संगठन कर्मचारियों के मूल अधिकारों का पूर्णतः अतिक्रमण करेगा। बिल्कुल सही बात है। तो आपके प्रश्न का उत्तर हो गया बी। यानी कि फिर क्या होगा, कंपनी का जो मालिक है वो मनमानी करेगा, कंपनी का जो मालिक है वो अपनी मनमानी करेगा कि नहीं हम तो तुम्हारी मांग नहीं मानेंगे। तो हड़ताल पे भी जाना चाहिए, तभी जाके मालिक सुधरेगा, नहीं तो वो उनका शोषण ही करता रहेगा, कभी पगार नहीं बढ़ाएगा, इस तरीके का। यही उसने कहा है कि नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, इसका परिणाम एक तंत्रीय संगठनात्मक प्रशासन होगा और इससे संगठन कर्मचारियों के मूल अधिकारों का पूर्णतः अतिक्रमण करेगा। जो उनके मूल अधिकार हैं, जो उनके हक हैं, उसका जो है वो नाजायज़ फ़ायदा उठाएगा कौन? मालिक। तो ये बात बिल्कुल सही है, ऐसा नहीं होना चाहिए। ठीक है, फिर वो अपनी मनमानी करेगा, उनकी सुनेगा ही कहाँ। अब हड़ताल पे जाएं कम से कम सुनेगा तो सही। जब कंपनी एक दिन के लिए, दो दिन के लिए कर्मचारी काम ही नहीं कर रहे, लॉस होगा तो फिर जाके उसके कानों पे कहीं जूरेंगे कि हाँ कि यार सुनना चाहिए। अगर ऐसा पूर्णतः प्रतिबंध लगा दिया गया तो फिर वो अपनी मनमानी करेगा। समझ गए? तो सेकंड वाला ठोस है, तो आंसर हो गया बी। तो मैंने इस टॉपिक में 16 क्वेश्चन कराए हैं इस वीडियो में। अगर आप लोग चाहोगे तो इसका मैं सेकंड पार्ट बना दूंगा। कमेंट कमेंट करके मुझे बता देना कि हमें इसके और क्वेश्चन कराओ जिससे टॉपिक अच्छा हो। लेकिन उम्मीद यही है कि ये 16 क्वेश्चन मैंने आपको कराए हैं, आप अपनी बुक में से और प्रैक्टिस सेट में से आप करके देखोगे तो इतनी परेशानी नहीं आने वाली। बाई चांस अगर आती भी है तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें और मुझे बता दें कि सर इसका एक पार्ट और बना दो, अभी अच्छे से क्लियर नहीं हो पाया है। मैंने पूरी कोशिश की है कि इस टॉपिक को आपको अच्छे से क्लियर करा सकूं, ठीक है। अगर उसके बावजूद भी नहीं हो पाता है तो इसका सेकंड पार्ट यानी कि और क्वेश्चंस, इससे ज़्यादा से ज़्यादा और क्वेश्चन कराने की कोशिश करूंगा, लेकिन तभी जब आपका हो गया, ऐसे नहीं, क्योंकि आप लोग जो है पढ़ ही नहीं रहो तो मैं ऐसे कैसे करा दूँ, ठीक है। मेरी तरफ से तो काम हो गया क्वेश्चन करने का तरीका। वैसे तो अगर एक दो क्वेश्चन करा दो तो वही बहुत है, लेकिन जितने ज़्यादा से ज़्यादा कराऊँ, मुझे भी पता है जितने ज़्यादा से ज़्यादा कराऊँ उतना ये टॉपिक अच्छा होगा। 16 मैंने करा दिया, अगर आप कहोगे तो और करा दूंगा, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में राय ज़रूर दो कि हाँ टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर हुआ है, बहुत अच्छे से आप समझ में आ गया है और हमारे क्वेश्चन भी अब ज़्यादा से ज़्यादा सही हो रहे हैं, ठीक है। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ, तब तक के लिए देखते रहें अपना पसंदीदा चैनल ज्ञानदायिनी ऑनलाइन क्लास। जय हिंद।